तो इस questions को हम लोग जो questions हमने आपको दिया था तो इसको हम पहले क्या करेंगे इसकी chapters को मैं थोड़ा पढ़ाने की प्रयास करता हूं क्योंकि देखो answer writing में तो आ जाते हैं तो चीजे तो तुमको थोड़ा से clarity अपनी पड़ेगी क्योंकि questions UPSC में उम्मीद कर सकते हो कि नए framing हो सकती है लेकिन question topic से नहीं भटकेगा बासाओं का game है बासाओं का खेल है वही होती है लेकिन आपको concept अच्छे से clear है you can able to attempt this question तो सबसे पहली बात होती है कि यह जो 3-4 questions में दिया था कि क्या धर्म नैतिक बेवार को प्रवावित करता है और धर्म नैतिकता के बीच अन्यों किरियात्मक संबंध की ब्याख्या करनी थी दूसरा question था तुम्हारा धर्मिक भास्या को लेकर करके कि धर्मिक भास्या क्या संगेनात्मक स्वरूप संदर में जो बिटिकन स्टाइन का विचार था उसकी हमें विवेचना करनी थी फिर उसके बाद तीसरा question था कि धर्म के बीना नैतिकता संभव है किन्तु नैतिकता के बीना धर्म संभव नही है चोथा कोशन था कि क्या आप मानते हैं कि धर्म नेतिकता अभिवज है मतलब उसको अलग नहीं कर सकते हो और अपने जो स्टेटमेंट है उसको आपको पर्ष में तरक भी लेना है और लास्ट था कि क्या धर्म के नाम पर हिंसागा समर्थन करने में कोई दार्षनिक तरक आ टैंप करने से पहले हम दो-तीन चीज़ समझेंगे किलियरेटी के साथ क्योंकि यहां से कोशन आते हैं और हर साल एक साल छोड़ करके देखो कि कोशन पूछ लिया है तो जब हम चैप्टर्स की बात करते हैं खास करके देखोगे जब हम रिलीजन और मॉरालिटी की बात करे होगे तो सबसे पहली बात तो इसमें यह ध्यान देना है ध्यान से समझना जहां भी दिक्कत हो पूछ सकते हो ठीक है क्योंकि सेंटर सेंटर जो मैसेज है जो सेंटर आइडियाज है यदि वह किलियरेटी के साथ हो गया ना सारे कोशन तुम लिख लोगे जैसे एक चीज मै दिखाता हूँ यहाँ पर सपोस्ट करो तुमसे पूछ ले कि पहले तो मुझे यह बताईए कि रिलीजन और मोरैलिटी ठीक है यानि आप धर्म की बात करते हो एक तब नैतिक्ता की बात करते हो तो इसके भी किस संबंध कैसा है यानि इसके बीच में हम बात कर रहे हैं रि रिलेशन कैसा है कैसा संबंध है इन लोगों के बीच में क्योंकि यहाँ पर दो-चार बिकल्प तुम्हारे पास आएंगे हम बिकल्पों के अधार पर ही UPSC में सवाल पूछा गया है हमने जो सवाल दिये थे उसमें कोश्चन जो था वो प्रिवेस के पेपर कोश्चन थे तो देखोगे कि कैसे यहाँ से कुश्चन उठता है और कैसे कुश्चन एडाइज होगा बहुत क्लियरिटी से समझ मा देगा तो अब तुम लोगो खूद आपने सोचो कि जब हम दो चीज है मालो मैथेमेटिक्स पढ़े होगे क्या बोलते हैं क्या वुलते है भीजगशन हिंदी में 20 गशनित बोलते हैना मालो कोई सेट है कोई दोनों अलग अलग हो ए में मालो even number है अब भी में odd number है तो दोनों क्या हो गया अलग हो गया हो सकता ऐसा यह कि जो टू से divisible होगा even number जो टू से divisible हो odd number तो एक तो यह हो सकता है दूसरा हो सकता है कि ए बड़ा अब भी उसके पार्ट हो सकता है यह भी एक condition बन सकता है एक condition यह भी बन सकता है और तीसरा यह हो सकता है कि बड़ा हो ए उसके अंदर हो इस इस दे बी और दिस इस दे ए और चौथा कणिशन यह हो सकता है कि ए की कुछ भैलू बी की भैलू में हो यानी इंटरसेक्षण हो यानी आप यहेई पर मालो एक को माल लो तुम अर्म और भी को मालो morality एक को कहो मालो हमने माल लिया धर्म और भी को हमने माल लिया नयतिकता यही concept है यही चार टाइप है जब हमने बोला अभिवज जो detachable नहीं किस में आ जाएगा अलग नहीं कर सकते हो एक की में दोनों समाईइत हो गया सारा गसार overlap कर सकता है यह तो एक ऐसा भी तो हो सकता है कि पूरी की पूरी एलिमेंट्स बीक एलिमेंट्स ए में आ गया तो पूरा overlap हो रहा है यह सिंपल सा किसका पाट हो गया है यह हमने ऐसे mathematics करते हैं as a philosophy आज आते हम धर्म पे हैं अब देखों एक भी कल्प हमारे पास यह हो सकता है जैसे यह हो सकता है कि हम एक भी कल्प माने एक option में हम देख लेते हैं कि यह जो गोला है यह धर्म का है और इसके अंदर एक छोटा पाट है वो है नैतिक्ता यानि हम यदि इसको भासा के रूप में लिखें यदि मान लो इस figure से हम भासा बना है हम language बना है तो हम क्या लिख सकते हैं यह धर्म बढ़ा नैतिक्टा छोटी और सबके example के साथ बताऊंगा हर conditions में देखोगे तुम जब धर्म बढ़ा है नैतिक्टा छोटी है तो ऐसे क्या conditions आ रहे हैं ऐसे क्या उदारन आ रहे हैं धर्म बढ़ा और नैतिक्टा छोटी यह होगा ना जब धर्म का गोला बड़ा बना दिये नैतिक्टा छोटा रखे मतोब धर्म को तुमने क्या कर दिया एक stream दिखा रहे हैं उसमें छोटा सा पाट्त रख लिए इनैतिक्टा है दूसरा क्या होता है कि इसमें चीज और होगा इस से इसी डागराम से सोच क्या निकाल सकते हूं एक तो तुम यह कह सबतों कि सब्सक्राइब और इसमें एक अर्थ है तो पहले आगा तब तो आयगा ना यानि कि हम क्या सकते हैं कि धर्म पहले आता है और नितिक्ता बाद में नितिक्ता बाद में ठीक है अब तुम लोग मुझे सोच के बताना तीसरा इस फिगर को देखके कुछ निकाल सकते हो तुम सोचो थर्ड पॉइंट निकालो तुम लोग इस दोनों से अलग निकाला लेकिन ठीक है तीसरा पॉइंट क्या कह सकते हैं तुम क्या हुआ जी सब सोगे नितिक्ता धर्म पर निर्वर है नितिक्ता धर्म पर गुड कह सकते हैं कि नितिक्ता धर्म पर निर्वर है नेतिकता धर्म पर नेगा और कुछ पता चल रहा है देखो तो और कुछ धार्मिक होना ही नेतिक होना है लेकिन नेतिक होना धार्मिक होना नहीं प्यार लूब सब्सक्राइब मतल्स फिगर को देखे माई इस ईस फिगर को देखो इस विकल्प को भाइब दर्म के बिना नितिकता नहीं तो भाई जब नितिकता धर्म पर निर्वार है तो और ने पॉइंट बता कोई देखो नैतिक लोग नैतिक अरे उतना मत जाओ अब इसके बताओ तुमें कोई स्टेटमेंट समझ में आ रहा है कोई ऐसा स्टेटमेंट है इसमें बिल्कुल है तुम कह सकते हैं कि सर अब हम इसको हर विकल्ब को चेक करेंगे तब यह सब बात लखेंगे लेकि अभी क्या आएगा एक लाइन में बताओ कि अभी से और क्या हम बता सकते हैं क्या हम यह कह सकते हैं कुछ भाग निष्टिक्ता लिया निकूछ भाग तो नहीं पूरा जब तुम पॉड़ा पुड़ी करा दिये हो तो अधियोसी बात आँ है छोटा है निष्टिक्ता तो चोटा है पहला ही स्टेटमेंट करेंगे तुम कि धर्म बढा निष्टिक्ता कह सकते हो कि सर नेतिकता धम से उत्पन हुई है कि यह सकते हो कि गोला को देखके इसका इसका नहीं होगा यह चार स्टेट्मेंट मैंने लिखा है तो चारों को प्रूफ करना पड़ेगा यह दि मैंने कहा कि नेतिकता धम सुत्पन होती है कि तुम्हें बताना पड़ेगा wy कईसे एक बात बताओ एक एक की धो फिरम में हिन्सा जायज है अरे कुझा पाट करते हो बली देते हो बक डिकी बली देते हो चाहें हो गीज़ते हो वहां तो जायस कर दोगे और एक जगह कहोगे कि नहीं नहीं यह चीज़ें नहीं होनी चाहिए तो जैसा धरम बैसन मोरेलिटी हमारी है यह हुआ ना धरम के अंसार मोरेलिटी नहीं लगता तुमको चेंज हो जा रहा है यह जो बैसनों धरम वाले हैं या जो जैनिजम को मानते हैं जो बुदिजम को मान रहे हैं उनके लिए सोचो कि जो पसूबद है जो बाकी जो धरम मानते इसलाम हो चाहे इंदुजम में भी बहुत सारे जगह तुम देखते हो बके वगेरे को चढहा जाता है तो हमारा लाम मतलब कि धरम के कोडिंग हमारे डिपेंड चनेज हो रहे हैं हमारा है में शोटा से और मान सार को ले तो यहां रखता चाहिए कि कहीं ने तिकता को कमजोर किया जा रहा कि मुलकुल कुछ घर् Us कि आपि मोरेडी की घर्वोरर है और्ब कि ने रत कर दो इस नेतिकता का घोला बड़ा ज़िए ृध्92 छोटा नेतिकता पहले धर्मबाद में धम नेतिकता पनिरभर झानातिकता सुथपन यह भी हम कह सकते हैं और हो सकता यह नहीं हो सकता है, गया नहीं हो सकता है तो अब सवाल यह उठता है कुछन आया था तो मरें पस outta धर्कोतों तुम्हारे सामने थे ना तुमने यहां थे इनुखा समक्राइब कि यह देखो पहला था कि धर्म और ने तिकता एक अभिवज रहे हैं कि और एक कुशन था कि धर्म के बीना नेतिकतार संभ cabe किन्तु नतिक्ता के बीना ध्रम संबव नहीं है और एक कोश्वन था कि यहां पर धर्म नतिक वेवार को प्रहावीत करता है यही तो पहला विकल्ब है तुमारे पास और साथ यह भी चैहरा है कि ध्रम नतिक भी आतम क्रांदधे उसकी व्याक्या किजिए अब जो हमने चार स्टेटमेंट्स यूज किये हैं चार इस विकल्प के साथ इस चारों पे हमें चर्चा करनी है तो यह चीज़े यह दिया आपको समझ में आ गया तो फिर आप कुछ नहीं करोगे तो इसके options को बदल दो गया तो पहला तो यह विकल्फ होें तो तुम्हारे पास वर्स्ट ऑप्षन तो तुम्हारे पास ये है ऐब तुमारा स्ट्राश रॉर्स साथ अब उसी तरह से तो उन्हाना सेकेंट उप्षन यह लेलो पह DC इंट्रेस्टिंग है ठीक है बस एक बार कंसेप्ट वाँसा किलियप हो जागा ना फिर देखो है कितना अन्रेस्टिंग एक पहरा कर दो ऐा कि वह बटा गोला बना लो यह तुम्हारी नैतिक्ता हो गई उसके अंदर एक छोटा गुला बना लो इसको बोल दो वह या यह हमारा धर्म है और यह हमारा भी कल्ब दूसरा है हम कह सकते हैं कि नैतिक्ता नूल संस्था है और धर्म उसका एक भाग है नैतिक्ता बहुत बड़ी संस्था बहुत बर और अगनाईशन मान लो ऐसे लेमेन वाजा में कि बहुत बरगनाईशन है और उसका एक डिपार्टेमेंट है एक भाग है धर्म तो यहां तुमने पिक्चर पोट्रेट जो किये हो धर्म का सबसे नैतिक्ता का सबसे बड़ा किये उसमें एक छोटा सा जगह तुमने धर्म को दे दिया लेकिन इसके पहले वाले विकलमें ठीक उल्टा किया, तुमने धर्म को बहुत बड़ा पोट्रेट कर दिया, और उसका एक छोटा सभाग को तुमने नेतिकता को दे दिया, यहां ठीक कहानी उल्टा होगी, तो पहला तो इस्टेक्मेंट यह होगी, दूसरा इस्टेक्मेंट, नेतिकता पड़ी, धर्म को तुमने छोटा कर दिया, ठीक है, तीसरा ठीक उसी के उल्टा, क्या हो गया वह तीसरा, तो तीसरा यह हुआ, कि नेतिकता पहले आए, और धर्म, बाद में, ठीक, और जिस्ता से तुमने कहा, कि नेतिकता धर्म पर निर्भर है, अब धर्म किस पर निर्भर हो जाएगा, नेतिकता, धर्म, नेतिकता पर, यह तो तुम्हारा दूसरा भी तलकुआ, तीसरा भी कल्प क्या होगा, अब इतना डिटेल नहीं लिखेंगा, ठीक है, तुम लोग समझमा ही रहा होगा, कोई दिकत तो नहीं हो रहा ने किसी को, तीसरा भी कल्प, ठीक है, तीसरा भी कल्प हम देख लेते हैं, तीसरा भी कल्प, तुम ही लोग सोच के तुरा बताओ, क्या कर सकते हो, क्या तुम कह सकते हो, कि सर, तीसरा भी कल्प में हम अलग कर दें, दोनों को, इदा धर्म को कर दो, और इदा, नतिकता हो, क्या कर दिये तुमने, एक दूसरे से स्वतंत्र है, एक दूसरे से, स्वतंत्र है, कौन नतिकता है, अब यहां रिलेशन बनने का सवाल ही नहीं पैता होता है, लेकिन, चौथा दिकल्प क्या होगा, अजी बोलो, सर, स्वतंत्र और विरोधी और एक में स्वतंत्र और सहाई का, ये दोटो होगा, क्या बोला, स्वतंत्र दोनों है, लेकिन एक में बिरोधी होगा, और एक में स्वतंत्र होगा, यहां तो दिकत नहीं है, अब देखो, एक बाद बताओ, तुमने इसको स्वतंत्र कर दिया, इसको भी तुमने स्वतंत्र कर दिया, ठीक है, लेकिन ये दोनों स्वतंत्र तो ह हैं लेकिन एक दूसरे के विरोधी नहीं है यह नहीं कि नतिक्ता धर्म को क्रिटिसाइज करेगा और धर्म नतिक्ता को क्रिटिसाइज करेगा तो विरोधी नहीं है दोनों लेकिन दोनों अदूसे से स्वतान्त्रह है उसी तरह से छोथा दिकल्ब जो तुम्हारा बनेगा वह होगा कि यह दोनों अलग-अलग तो हैं यह दोनों अलग-अलग तो हैं लेकिन एक दूसरे के बिरोधी हैं अलग-अलग होते हुए भी हुए भी एक दूसरे के बिरोधी है अब इसको explain करें हर भी कल्प है और question है ये चार question है ये यही चार question इसमें आएगा मोरेटी को रिलीजन के साथ पढ़ोगे तो यही चार question यहां से बनते हैं पाचमा question नहीं बनेगा तो इन ही चार question में से देखोगे पीएसी के पेपर्स में तो में question repeated होगे अब एक बाल बता हूँ क्या यह चारो सही है या हम जब analysis करेंगे इन चारों हम क्या देखेंगे ध्यान रखना जब कहीं बिकल्प दिया रहता है तो उसमें यह देखा जाता है कि कौन सब बिकल्प सबसे ज्यादा तारकिक है, सुसंगत है, किस बिकल्ब में तारकिकता ज्यादा है, तो आपको यहाँ पे हर बिकल्ब के साथ उसकी संगतता और तारकिकता को देखना होगा, जाश करना होगा, जैसे मैं एक दू कर देता हूँ, बाकी तुम लोग खुद कर ले न, जैसे देखू, माल लो, पहला बिकल्ब ले लो, ठीक है, हम माल लो, पहला बिकल्ब ले लिए, और पहला बिकल्ब हमारा क्या था, हमने धर्म को बरा बनाया, और नितिकता को हमने क्या कर दिया, फुटा बनाया था, यही किया था, यहाँ पे देखू, यही था ना पहला अप्शन हमने धर्म को बड़ा बनाया दिया और नेतिक्ता को हमने छोटा बना दिया यानि इस दियाग्राम से हमें यह पता चलता है कि धर्म नेतिक्ता को उत्पन करता है पैदा करता है तो उत्पन कर रहे है और इस दियाग्राम से हमें यह भी पता चलता है कि नेतिक्ता धर्म का एक भाग है पूरा नहीं है नेतिक्ता धर्म का एक भाग है अब देखो ध्यान से समझना अब आएगी में स्टोरी जब हम इस स्टेट्मेंट को देखते हैं कि धर्म नेतिक्ता को उत्पन करता है या नेतिक्ता धर्म का एक भाग है तो जो पहला भाग कह रहा है यह वह बिकल्प है कि किसी ने किसी ने तो कहा होगा न वहीं किसीन अपनी बात रखी होगी उसने कहा कि धर्म है बड़ा संस्था है और नेतिक्ता उसका एक भाग है तो जो लोग इस बात को करेंगे कि नितिक्ता और धर्म को बड़ा बनाएंगे नितिक्ता को छोटा बनाएंगे तो कुछ ने कुछ तर्क देंगे न वो किसे न किसी आधार पर कहेंगगा कि ये बात शाही है और हंने इसके इनरसिस करनी होगी कि भाई तुम जब अपने जब आप कह रहे हो कि धर्म बड़ा, न्यतिक्ता जोटा, न्यतिक्ता धर्म का भाग है, आप क्या तरक देते हो, आप कैसे कहते हो यह स्टेट्मेंट साही है या आप इस तरह का जुम्मत रखते हो इसके पीछे कोई नो कोई कारण तो होगा आप अपना करन बताईए आप अपना तर्क बताईए फिर उसको इनासिस करते हैं देखते हैं कि आपका तरक कहा तर्सुसंगत है यहां तक तो दिक्कत नहीं हो रह कंफ्यूजन नहीं है अच्छा कंफ्यूजन नहीं चलो अब देखो अब यहां पे एक चीज़ समझना जो बेक्ती या जो जिन्होंने कहा कि धर्म बरा और नतिक्ता छोटा उनका कहना है कि देखो कि यदि हम धर्म और नतिक्ता का जो सरूप है जो उसका नेचर है एक जैसा है ठीक है और साथ ही साथ वो कह रहा है यह कोई संस्था नहीं है यह कोई की यह दर्म द्वारा उत्पन है और यह भी कह रहा है कि देखे नतिक्ता या तो इस्वरके ने इसको उत्पन क्या है यह धम उत्पन क्या है इसलिए इसके जो विशेस्टा जो लक्षन है किसके नैतिकता के इसकी जो विशेस्ताय है इसके जो लक्षन है वो कहां से आ रहे हैं वो आ रहे हैं धर्म से ठीक है तब सवाल यह उठता है कि एक बात बताओ जब आपने कहा कि धर्म नैतिकता के लक्षन विशेस्ताय धर्म से आ रहे हैं तो पहले तो हमें यह बताओ ना कि नतिक्ता होती क्या है what is the morality हमें यह पता चलेगा तब तो हम कहेंगे ना कि बात सही है भी के नहीं है तो जब हम बात नतिक्ता की करते हैं तो हम कहते हैं कि नतिक्ता इस नतिंग बट इस लाइक आच्छरन देवहार आपका मानवी कार जो आप करते हो आच्छरन का आदर्स है आईडियल है क्या है वो आईडियल है विक्ति को क्या करना चाहिए मानव को क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए उसको क्या करना चाहिए जो कहते हो ना कि तुम्हारी ड्यूटी है तो आपकी ड्यूटी क्या है आप morality में जब आप देखते हो कोई officers है उसको पोलतो हो कि आपकी moral duty क्या है उसको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए क्या सही है क्या गलत है वो तो बात की बात है आपको क्या करना चाहिए तक बहुत सारे ऐसे चीज़ें आएंगी जहां पर आपको लगे गलत है लेकिन बाई और रूल वो चीजों को करेगा तो यहां पर हम उचीज को डिसकर ना करके हम यह देखने की परियास करेंगे कि जो इन्मै धर्म को बड़ा बनाए धर्म को बड़ा कौन मानेगा ज़ो धर्म्शास्त्र न minimize करेगा है जो अपने आप को धर्म का रेपरजेंटेटिम मानते है वही धर्म दर्क करेंगी कि भूसे धम को डिफेंड दरना है ना भाई हमने प्रेविया सेशन में देखा था थी बात हमने किया था धम धम सास्त धम दर्शन हमने तीनों पर डिफेंश देखा था तो जो लोग इस सब को सपोर्ट करेंगे वह लेके आएंगे न कि धम को बना बरा बना क्योंकि फस है तो कहने का मतलब कि बेक्ति का जो मानव का जो आचरन है जो बेवहार है उनका यानि मानव को इंसान को कि क्या कार करने चाहिए कि क्या करना चाहिए है ना जैसे एक सब्द आता है उसको हम बोलते हैं साइन्स ओप ड्यूटी यानि कि किसी बेक्ति को कि ऐसे कह सकते हो कि साइन्स ओड्यूटी का मतलब यह है कि जो बताता है कि बेक्ति क्या करेगा मालो कोई कहीं पर कोई अभी सपोस्ट करो जैसे अभी उत्रा खंड में वह जो मजदूर फस गया है माइनिंग में फसे ना रास्ता ब्लॉक हो गया है या मालो किसी आपदा में कोई बेक्ति फस गया तो जो ब्यूर क्रैसी है जो नौकर साह है ठीक है उनकी आपदा की क्या ड्यूटी है हां पृपकन, खाष्चाय किया करना चाहिए कि उसी तरह से मालो कोई बीमारी है किसी दोक्ट्र के पास जाओ गये तो डॉक्ट्र की क्या जूलीया है तो हर पहर एक क्या निदारीत है आपधा के केस में एक वीरोक्रेसी की क्या इध्य होगी प्रशाषन क्या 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 स्थ हो है अब यह सवालू है कि भ ağई क्या हम यह नहीं कह सकते हैं कि नेतिकता कुछ और नहीं code of conduct है अब तुमनों लग रहा होगा कि सर पता नहीं एथिक्स परहाने लगे क्या हम एथिक्स नहीं परहा रहे हैं यह तुम्हारा philosophy का chapter है ठीक है तो इहीं से जूट जाएगा इसलिए कुछ लोग कहते हैं कि philosophy is the part of ethics is the part of philosophy मतलब philosophy एक भड़ा संस्था और उसका एक पार अथिक्स है टॉपिक लेकिन ऐसा नहीं कि जो syllabus यूपिए सीगा तोटली philosophy ठीक है लेगिन philosophy का पार्ट है अधिक्स तो यहाँ पर code of conduct ठीक है यानि आप कह सकते हो कि हमें क्या करना चाहिए क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए ठीक है यानि हम कह सकते कि नतिक्ता कुछ और नहीं मनुष्य के आचरन कि आदर्स नियम है कि क्या करना उचित है और क्या करना अनुचित है क्या करना उचित है और क्या करना अनुचित है कि विक्ति को क्या करना उचीत है और क्या करना उचीत नहीं कि समझ मारी है ना बात क्योंकि जब आप नहीं के लिए चीज के साथ समझोगे तो फिर आप उसको जोर नहीं समझ पाओं को आपने रखा है उसी तरफ आप मत नितिक्ता को रखा है और फिर आप उन्हेय के बीच में संबंदों का निधारन कर रहें तो पहले तो आपको दोनों बात और किल्यर होनी चाहिए और नों कर पाओगे इसको analyze कर पाओगे और इसमें जो कमिया है उसको सामने लाओगे तो फिर देखोंगे यह तुम ए समने दुसरा भिकल आएगा क्यों कि इसमें हमारा काम हुता है धमदर्शन का काम ही है कि जो बाते कही जा रही है उसमें कित nuggetionenki obtained cold ennjon कंडिशन में आप कुछ और कह रहे हो दूसरे कंडिशन में कुछ और कर ले रहे हो अपने उमसार जब मन करें नयतिक्ता को बदल दो जब मन करें नयतिक्ता को अपना लो जब आप कोई बात कह रहें तो हर कंडिसन में सही होनी चाहिए ना आपके लिए कुछ और नेतिकता हमारे लिए कुछ और नेतिकता तो फिर बदलेगी न कहानी हमीर है तो आप कुछ और करेंगे आप followers हैं तो कुछ और करेंगे उस तरह सनियत यानि हमें कह सकते हैं हम इसमें कि यदि हम नितिकता को धम के साथ देखने की प्रयास करेंगे तो सबसे पहले हमें यह देखना होगा कि नितिकता का essence क्या है और तब जाकर करके हम इसको compare करेंगे जैसे यहां पर अच्छा एक बात बताओ तुम लोग को हम नितिक हैं हो रहे हैं या हम नितिकता के गुनों को follow कर रहे हैं है ना नितिकता के जो गुन है सदाचा सत्त बोलना बहुत साइशी से तो हमारा जीवन कैसा होगा हमारा जीवन अच्छा होगा या बुड़ा होगा खड़ाव होगा कि अच्छा होगा बोलो तुम्हारा जीवन अच्छा होगा ये खड़ाब होगा अच्छा होगा तुम्हारा जीवन खड़ाब हो जाएगा मारी आवाज नहीं आ रही है देखो मेरी वास सुनों देखो बेकती जब किसी से कि रिस्पेक्टका उमीद करते हो तो नहीए सामने वौला मेरी साथ तो诘्ण करें कि आप के लिए कुछ नहीं और आप दूसरों से उमीदें पाले पास हमाले हुए हैं ये माल लोग देखती है हम नैतिक हैं अधि हम उम्मीद करेंगा है कि दॉक्तर के पास हम दिखाने गये हैं या किसी काहर मेकैनिक के पास हम गये हैं कार वन वह भी नहतिक को पालन करें जो सही चीजें जो खड़ा उसको बदल दे वरना डॉक्टर भी पचास तरह का टेस्ट लिखवा दे जो दवाई नहीं जगत है उसके दवाई को भी लिखवा दे तो हम यदी नहतिक होंगे तो हम उमीद करेंगे कि सामने वाले भी नहीं सकते लेकिन आप तुम स्षख्रेट प्योतुमेद सरापtsåर्फ उर्सावने वाले को मना कर रहे हैं और आज कल यहीं होता है है होता है इंदूसरे को मना कर रहे हैं हम घर में क्या करते हैं आइसे को में करना चाहिए यानि सोब, यह नयतिक हो जाए के से कोई टैक्स चोरी ना करें, कोई टाइम पर नेता भी नयतिक हो जाए now वहारे तुम्हारे पिष्वन लग होता है नेता को भी नयतिक होना चाहिए हम भी नयतिक हो जाए कि अब सभी वेक्ति अपने नयतिक आचरन का पालन करें तो मानो कल्यान हो सबका कल्यान हो जाएगा ठीचा टाइम परहा दे सरकारी स्कूल हो या प्राइबेट इस्कूल अफीस इतनी मोटी मोटी ले रहें बच्चों को बढ़ा हैं अच्छे से सब लोग हो जाएगा अब जो मैं प पॉइंट देखना है पॉइंट यह है कि आप आपके पास अपने जीवन जीने के आप अपना लाइफ कैसे जीते हो इसके दो ही तरीके हैं दो तरीके से तुम जी सकते हैं जी सकते हैं एक तो जीवन हुआ जिसमें पूरा दूखी दूख है और एक जीवन वो जिसमें सुख़ी सुख है सुखी सुख का मतलब यह नहीं कि देखो कि बहुत सारे लोग नहतिक रहते हैं और बहुत परशान होते हैं वह सारे officials को सुनोगे 50 जितना दिन service नहीं उससे ज्यादा transfer हो रहा है तो वह तो दूसरा sense हो गया कि बेक्ति को अब परशान करो और परशान कर सकते हो लेकिन सुक्साम्तितों नहीं चीन सकते हो मौल्ब हमने चूरी नहीं किया है तो हमें किस बात का डर अब क्या कर सकते ज्याद़ा transfer कर दोगे और क्या कर दोगे निकाल तो नहीं दो सकते हमें तो गल्ती तो की नहीं है लेकिन हमने गल्ती कर दिया एक गल्ती का सजा कितनी बार भुगतना परेगा तो आपके दो तरीके हैं जो अपने जीवन जीने के